हेलो दोस्तों, मैं अंकित मान और मैं एक डीजे और प्रोड्यूसर हूँ। Logic Pro X की कंप्लीट BEGINNER COURSE की सीरीज़ में आपका स्वागत है। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
अब हम बात करेंगे जो आपके लेफ्ट साइड में ऊपर यहाँ पे तीन ये दिए हुए हैं button window, इनके बारे में बात करेंगे। पहला है आपका स्मार्ट कंट्रोल, दूसरा है मिक्सर, तीसरा है एडिटर। हम बात करते हैं स्मार्ट कंट्रोल के पहले। आपके कीबोर्ड में बी दबाइएगा, खुल जाएगा, बंद हो जाएगा। मैं सिलेक्ट करता हूँ कोई इंस्ट्रूमेंट, मैंने ये सिलेक्ट कर लिया, ओपन किया तो आप ये देख रहे होंगे मेरे को यहाँ पे कुछ कंट्रोल्स दे दिए गए हैं इनके। मेरे को वो एक्चुअली इन्होंने बहुत इजी कर दिया। मेरे किसी भी, मैंने मान लीजिए ये ट्रैक चूज़ किया है, इसके बारे में मेरे को इन्होंने बता दिया। अब मैं यहाँ से थोड़ा बहुत यहाँ इस ट्रैक को कंट्रोल कर सकता हूँ, कम ज़्यादा जो भी मैं चाहता हूँ कम और ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग कर सकता हूँ। मैं इससे यहाँ से कंट्रोल कर सकता हूँ। मतलब जैसे इसको सपोज इसको ले लिया मैंने, इसको बीट्स को सबका देख रहे हो आप, इंटरफेस सबका अलग अलग आ रहा है बीट्स का। ये इंस्ट्रूमेंट एक्चुअली तीनों सेम इंस्ट्रूमेंट है तो उनका नहीं आ रहा है। इसका आ गया आपका हाई बैंक का, बूम बैंक का, इसका आप देख पा रहे होंगे सबका, मतलब आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं इनको बड़ी इजीली। स्मार्ट कंट्रोल हो गया है आपका। ये आपका है मिक्सर, एक्स दबाएंगे आपका मिक्सर खुल जाएगा। ये सब आपका मिक्सर वो है। ये आपके जो हम सारे ट्रैक्स जो हमने वहाँ पे डाले हुए हैं, ये सब, ये सब ट्रैक्स यहाँ पर आ चुके हैं। अब हम इनको यहाँ से अपने अकॉर्डिंग मिक्स करते हैं। जैसे हम किसी भी ट्रैक को, तो यहाँ से कोई ज़्यादा लग रहा है हमें, कोई कम लग रहा है, यहाँ तो हमने प्ले कर दिया उसको। अब हमको उसको एडजस्ट करना है तो हम यहाँ से करेंगे, इसको नीचे ऊपर, जैसे भी आप, हम आगे बात करेंगे सबके बारे में। यही मैं आपको सिर्फ इंटरफेस दिखा रहा हूँ, उसका कुछ ऐसा होता है, देख लीजिए। यहाँ से अप एंड डाउन सब कुछ करते हैं हम। अगेन एक्सप्रेस करूँगा, बंद हो जाएगा। अब हम बात करते हैं एडिटर की।
एडिटर में आप देख पा रहे होंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ गया। इसको मैं भी बंद करता हूँ, दिखाता हूँ आपको यहाँ पे। इसके बारे में बात करते हैं। ये भी मेरा कॉम्पैक्ट का कीबोर्ड सैम्पलर है जो मैंने यहाँ किया है, इंस्ट्रूमेंट, ये गिटार। इसके बारे में बात करते हैं, हम बात हैं एडिटर पे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये वो मीडिया रीजन है जो हमने यहाँ पे कीज़ प्ले किए हुए हैं। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, ये देखिए ये सब वो है जो मैंने यहाँ पे ये सब प्ले किया हुआ है, वो सब यहाँ पे ये आ रहा शो हो रहा है। अब मैं यहाँ से इसको ऐसे भी प्ले कर सकता हूँ, मैं इसको ऐसे प्ले होता है। इसको आप यहाँ से पेंसिल, एक्चुअली यहाँ से पेंसिल चूज़ करके ड्रॉ वगैरह कर सकते हैं। कमांड जेड जेड दबाऊँगा, अंडू हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका कुछ ऐसा आ जाएगा इंटरफेस। अब मैं ऑडियो फाइल को चूज़ करता हूँ, एडिटर, इसका कुछ इसका इंटरफेस ऐसा आ जाएगा। फाइल, ऑडियो का कुछ इस तरह का आ गया। इसको हम छोटा करेंगे तो ये कुछ ऐसी दिखेगी। जितना वाइड करेंगे इसके हम डिटेलिंग, जितना हम डिटेल में काम करेंगे उतना इसको वाइड करके हम कर सकते हैं। इसको हम नॉर्मली डबल टैप करके भी ऑन कर सकते हैं और डबल टैप करूँगा बंद हो जाएगा। जैसे ऑडियो पे ऐसे डबल टैप करूँगा ऑडियो पे तो बंद हो जाएगा। तो ये कुछ इस तरह का था हमारा इसका काम। अब हम बात करेंगे कुछ PopUp windows के बारे में। हम जाएंगे विंडोज़, ओपन मिक्सर, कमांड टू से भी ऑन कर सकते हैं इसको। ये आप देख रहे हैं एक पॉपअप आ गया है मिक्सर का। जैसे कि आप देखते होंगे कि बड़े-बड़े जो स्टूडियो हैं, बड़े-बड़े जो डीजेज हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, वो दो-दो स्क्रीन का यूज़ करते हैं। दो-दो स्क्रीन मतलब आपका दो टीवी मान लीजिए, दो डिस्प्ले मान लीजिए, उसको हम बोलते हैं दो मॉनिटर यूज़ करते होंगे। तो एक वो क्या करते हैं, जो मिक्सर वाला पार्ट है जो आपका ये देख रहे हैं, ये आपका अलग अलग स्क्रीन पर चल रहा होगा और जो पीछे Main Window देख रहे हैं ये अलग पे काम चल रहा होगा। इससे क्या होता है, हमारा काम करने का तरीका और आसान हो जाता है। हम यहाँ से इसको चेक करते रहते हैं कि कुछ हाई कुछ लो ज़्यादा तो नहीं हो गया, और यहाँ पर हम काम करते रहते हैं। तो इसका हमारा फ़ायदा ये होता है। अब इसको हम क्लोज़ कैसे करेंगे, या तो हम यहाँ से नॉर्मली इसको कट कर देंगे, या फिर हम क्या कर सकते हैं, कमांड डब्ल्यू दबाएंगे तो बंद हो जाएगा। ओके, अब हम बात करते हैं Windows open piano roll. Command four दबाएंगे तो आपका ये ओपन पियानो रोल हो जाएगा। ये देखिए, जैसा हमने पिछली वीडियो में बात किया था, लेकिन उसमें पॉपअप नहीं था। ये पॉपअप स्क्रीन है, इसको आप, मैंने बताया, आप आपकी दूसरी स्क्रीन पर ले जाकर आप वहाँ पे देख सकते हैं। अभी मैंने सब चैनल का आ रहा है, इसमें सब ये रीज़न जितने भी आप देख रहे हैं ट्रैक के, इस हर एक का है। जब ग्रीन रीजन अलग देख रहे हैं लाइन्स बीच में, तो ये छः के छः रीजन्स का पियानो रोल है। अगर आप देखिए, मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये इसका आ गया, इस पर करूँगा तो इसका आ जाएगा, कमांड फोर आ गया। अगर आपका स्क्रीन के पीछे चला जाता है, बहुत बार होता है गायब हो जाता है, तो इसका मतलब आपका स्क्रीन के पीछे जा चुका है, तो आप कमांड फोर दबाएंगे तो वापस आ जाएगा। देखिए कमांड फोर दबाऊंगा तो ये आता जाएगा, अलग अलग मल्टी आ जाएगा, अलग अलग आता जाएगा, आप अलग अलग चूज़ कर सकते हैं। और अगर मैं इस ऑडियो रीजन पर जाकर पियानो रोल ऑन करूँगा तो आप क्या देखेंगे, यहाँ पर ये आया ही नहीं। जैसे कि हमने पिछले वीडियोस में बात किया है, पियानो रोल या ये जो नॉर्मल सॉफ्टवेयर इंस्ट्रूमेंट होते हैं ये मीडी रीजन में प्ले होते हैं, और जो भी हमने सेलेक्ट किया हुआ है ये हमारा ऑडियो रीजन है, तो इसमें मीडी रीजन में ऑडियो रीजन नहीं आएगा। तो हम क्या करेंगे, विंडोज़ में जाएंगे और open audio file editor, command six दबाएंगे तो आपका ये खुल जाएगा। इसमें जाके आप नॉर्मली इसे एडिट कर सकते हैं, इस ऑडियो को कुछ भी जाकर कर सकते हैं, कट काटना पीटना जो भी आप चाहें कि आप, आपकी क्रिएटिविटी आप जो भी चाहें वो कर सकते हैं। ऐसा ही हम इसमें पियानो रोल में कर सकते हैं।
जाकर इसको चेंज कर सकते हैं या फिर इसमें कुछ भी कर सकते हैं आप यहाँ पे, जो यहाँ पर सब दिया हुआ है, रेज, कट, ग्लू, सब कुछ कर सकते हैं यहाँ से आप, जो ऑप्शंस हैं यहाँ पे। ओके, और इसको हम एक तरह से ऑन और ऑन कर सकते हैं या ओपन कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे आप, ऑप्शन डबल क्लिक, ये आपका ऐसे भी आ जाएगा। जैसे मैं इसको जाना है, इसको मैं करूँगा ऑप्शन डबल क्लिक, ये इस तरह से भी ऑन हो जाता है। तो आपको अगर आपका वर्कफ्लो तेज़ करना है तो आप ये सब यूज़ कर सकते हैं। अगर आप तसल्ली से बैठ के करना चाहें, टाइम दे के यूज़ करना चाहें, आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं, ये आप पर डिपेंड करता है। अब हम बात करेंगे, सपोज़ कीजिए आप इस ट्रैक इस Main Window में काम कर रहे हैं जो कि आपकी विंडो वन है, और आपको इसमें कुछ चीज़ें चेक करनी है, आगे कुछ इफेक्ट चेक करने हैं, कुछ मतलब कुछ और करना है, तो आप और आप चाहते हैं कि ये मेरा स्क्रीन बाद में मेरे को ऐसे मिल जाए कुछ यूज़ करने के बाद, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे वन पे क्लिक करेंगे, ये आपकी स्क्रीन वन आप देख सकते हैं। मैं विंडोज़ में जाऊँगा, इसको सॉरी मैं विंडोज़ में नहीं, मैं यहाँ पे जाऊँगा और इसको लॉक कर दूँगा। अब मैं इसका डुप्लीकेट बनाता हूँ। तो पहले मैं इसमें कुछ चेंजेस कर देता हूँ, जैसे आपको ओपन पियानो रोल कर लेता हूँ, जैसे इसका पियानो नहीं है, यहाँ पे जाके ओपन पियानो रोल ये मैंने ऑन कर लिया है। और मैं क्या कर सकता हूँ, ओपन लेटर स्कोर, ये नोट्स टाइप हैं जो आप देख सकते हैं, इसको हम म्यूज़िकल लैंग्वेज बोलते हैं। ये सब मान लीजिए मैंने यहाँ कर लिया इसको जानने देखने के लिए। और अब मैं जाना चाहता हूँ और मैं इसको क्या करूँगा, डुप्लीकेट स्क्रीन बना देता हूँ टू माई एडिटिंग ओके कर देता हूँ मैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे जाऊँगा तो मेरी ये स्क्रीन खुल जाएगी और मैं यहाँ जाता हूँ तो मेरी ये स्क्रीन खुल जाएगी। एक मेरा स्किप बैक साइड चला गया जो मैंने आपको बताया था। हम इसको यहाँ से ऑन कर सकते हैं, ओपन पियानो, ये आ गया। तो आप इन सब का यूज़ करके आपके वर्कफ्लो को तेज़ कर सकते हैं।